यह पब्जी वाला है क्या है हेलो एवर्वन क्या बोलती पॉब्लिक विल्कम बैक टो अ ब्रैंड न्यू वीडियो तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाने लेटेस्ट न्यूस पब्जी मुबाल इंडिया के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसे कि अब जानते हैं कि Ministry of Electronic Information Technology ने पॉब्जी मुबाल और बहुत सारे चाइनीज आपस को बैन कर दिया था क्यूंकि उन्हें लगता था कि जो डेटा इंडियन प्लियर्स का है वो चाइना जा रहा है और उसका गलत इस्तमाल कर सकते हैं तो इसलिए पॉब्जी की पेरेंट कमपणी जो है क्राफ्टाउन उसने टेंसेंट जो कि एक चाइनीज कमपणी है उससे अपने टाइस तोड़ दिये और बाद में पॉब्जी मुबाल और माइक्रोसफ्ट का एक डील हुआ जिससे सारे जो भी डेटा है इंडियन प्लेयर्स का वो सफ इंडिया वी रहेगा उसके बाद क्रैफटा ने अनॉंस किया क्यों फंड़े उसनडर्ड मिलियन डॉलर्ज इंविस्ट करने वाले हैं और साथी साथ रनर्ड एंप्ल्लोई इसको एम्प्लोеш करने वाले अधिक ताकि लोकल e-sports इंडिया में ग्रो करें और जादे से जादे बंदे इस गेम को खेलें तो ये सारे थोड़े इंपोर्ट डिफरेंसेंस हैं जो PUBG Mobile India और PUBG Global Version में होगा कि PUBG Mobile Indian Version में जो characters होते हैं Spawn Island में पहले से ही कपड़े पेंड के आएंगे ताकि वो इंडियन सब्य था के हिसाब से होगा और साथी साथ है आपका हीट एफेक्ट चुप हले रेट था वो ग्रीन होगा और गेम खेलने पर भी एक नया तो इसी के साथ एक गुड न्यूज भी है और एक बैड न्यूज भी गुड न्यूज यह है कि PUBG Mobile इंडिया का प्री रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है जैसे कि आप देख सकते हैं टाप टाप एक वेबसाइट है जिदर आप अपना PUBG Mobile इंडिया को प्री रेजिस्टर कर सकते हैं जब भी वह आया जाएगा अब जल से जड़ डालोड कर सकते हैं लेकिन प्ले स्टोर में अभी तक वह नहीं आया है और PUBG Mobile के ऑफिशल फेस्बुक और इंस्टाबेजिस बेबी यह लिखा गया कि PUBG Mobile इंडिया कमिंग सून लेकिन उसका ऑफिशल डेट अभी तक आया नहीं तो जैसे कि आप देख सकते हैं PUBG Mobile इंडिया का ओफिशल फेस्बुक पेज और इधर फोटो है कि PUBG Mobile इंडिया कमिंग सून तो चलिए देखते हैं कि टाप टाप में क्या है आखीद कि आप कैसे प्रेजिस्टर कर सकते हैं तो हम आच चुके हैं टाप टाप में और में अदर PUBG Mobile इंडिया सर्च करने वाला हूँ और जैसे कि आप देख सकते हैं कि इतने सारे लोगों ने पहले से ही प्रेजिस्टर कर दिया है तो जैसे कि आप जानते हैं कि PUBG Mobile इंडिया की official announcement होने वाली थी दिवाली के टाइम पे लेकिन अभी तक नहीं हुई इसलिए क्योंकि गवर्णमेंट अभी तक PUBG Mobile के नई policies और regulations के साथ satisfied नहीं है तो जब वो satisfied हो जाएगी वो इने green signal दे दीगी तो आप बस यह expect कर सकते हैं कि November 15 को एक teaser आएगा या ट्रेलर आएगा PUBG Mobile इंडिया का और official game जो प्ले स्टोर में आ सकता है वो November ending में या December में आ जाएगा तो मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको information लगी और like कीजिए share कीजिए subscribe कीजिए तिल देन peace out गाइज बाइज बैसिक ट्रीक है एक तो लाइक और शेट ठोक दिजिए महाकाल का चाहिए तबागर लाइक और शेट ठोक दिजिए 5,000 लोड़े दिख जाना चाहिए झाहिए